तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। दोस्तों मेरा नाम है कपिल और गाइस आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप एक स्मार्टफोन यूजर हैं और आपने Play Store से किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड किया ही हुआ है तो नो डाउट आपके पास अगर स्मार्टफोन है तो आपने Play Store से एप्लीकेशन को डाउनलोड किया ही होगा। लेकिन गाइस आज मैं आपको कुछ ऐसी ऐप्स बताने जा रहा हूं, मैं एट ऐप्स आपको ऐसी बताऊंगा जो कि अगर आपने मिस्टेक से या फिर अपनी इंटेंशनली उन ऐप्स को डाउनलोड किया हुआ है तो गाइस आपका डाटा डेंजर में है। क्योंकि गाइस वो ऐप्स ऐसी हैं कि जो Play Store पर भी malware attack अब हो चुका है कि जो गूगल Play Store है उन पर ऐसी एप्लीकेशंस आ चुकी हैं जिन पर क्रैकर्स ने क्या किया है, अपने वायरस को और अपनी कोडिंग को डालकर ऐसा कर दिया है कि उसके साथ कोई ऐप ऐसी डाउनलोड हो जाती है जिसकी वजह से क्रैकर क्या करते हैं, आपका सारा असेस लेते हैं, मतलब कि जो आपकी पेमेंट की डिटेल होगी या फिर आपका बाकी का सारा डाटा होगा, गाइज वो उसे हैक कर सकते हैं। तो गाइज आज की वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा और देखने के बाद गाइज मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप इन सब चीज़ों से कैसे बच सकते हैं और कैसे सेफ रह सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब ज़्यादा सामान ना लेते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं वो कौन सी ऐप्स हैं और कैसे उन सब चीज़ों से बचना है। तो दोस्तों आइए अब हम बात करते हैं कि सबसे पहले वो कौन सा अटैक है कि क्या हो रहा है कि आज मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी कि Play Store पे भी कुछ चीज़ें सेफ नहीं है। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उस ऐप का क्या नाम है जो आपके मोबाइल पर डाउनलोड हो जाती है और जिसके द्वारा आपके मोबाइल पर अटैक होता है। तो गाइस उसका क्या नाम है, उसका नाम है जोकर ऐप। तो गाइस उस ऐप पर क्या होता है, गाइस वो ऐप जो है ना वो डायरेक्टली आपके फ़ोन पर डाउनलोड नहीं होती। वो कैसे डाउनलोड होती है, जैसे कि जो मैं आपको अभी बताऊंगा एट ऐप्स, गाइस वो जब आप उन ऐप्स को डाउनलोड कर लेते हो अपने मोबाइल फ़ोन में तो वो बैक में क्या होता है, मतलब वो पीछे क्या होता है कि ऑटोमेटिकली वो वाली जो ऐप है उनके साथ जुड़ी हुई है और उसके बाद वो ऐप ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाती है और आपको पता भी नहीं चलता। और गाइस जब आप उन ऐप्स पर अपना असेस देते हो और उस असेस को देने के बाद आपके साथ क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कई बार आप किसी भी ऐप को डाउनलोड करते हैं वो आपकी इमेजेस का असेस मांगता है, कॉन्टैक्ट्स का असेस मांगता है, तो आप क्या करते हैं उसे यूज़ करने के लिए नो तो नहीं करते, आप उसे येस कर देते हो। तो गाइज वहीं पर आपसे मिस्टेक हो जाएगी अगर आपके पास ये वाली एट ऐप्स हैं तो। तो गाइज ये कौन सा अटैक है, मैं इसे कह सकता हूं कि ये जोकर अटैक है। तो गाइज जब आपके मोबाइल पर ये जोकर ऐप डाउनलोड हो जाएगी, ऑटोमेटिकली हो जाएगी, असेस ले लिया जाएगा, ओके ओके आप कर दोगे, उसके बाद आपका डाटा हैक हो सकता है। तो गाइस आइए अब मैं आपको बताता हूं कि वो कौन सी एट ऐप्स हैं। अगर आपने इन्हें डाउनलोड किया है तो अभी के अभी अपने मोबाइल फोन से इसे अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो आइए देखते हैं कि वो कौन सी ऐप्स हैं। तो गाइस मैंने यहाँ पर उनकी लिस्ट रखी हुई है, मैं आपको बताता हूँ। गाइस सबसे पहली ऐप का नाम है फ्री कैम स्कैनर। अगर आपके मोबाइल फोन में ये वाली ऐप है अभी इसे डिलीट कर दो। और सेकंड का नाम है फास्ट मैजिक एसएमएस, और थर्ड का नाम है गो मैसेजेस, और फोर्थ का नाम है सुपर मैसेज, उसके बाद फिफ्थ का नाम है सुपर एसएमएस, और उसके बाद सिक्स्थ का नाम है ट्रैवल वॉलपेपर्स, और उसके बाद जो सेवन्थ नाम है वो आता है ऑक्सिलरी मैसेज, और उसके बाद जो एट्थ नाम आता है वो आता है एलिमेंट स्कैनर। तो गाइज अगर आपके पास ये सारी की सारी ऐप्स हैं, अगर आपके पास ये एट ऐप्स हैं तो गाइस आपको मैं यही कहता हूं अभी के अभी इन्हें डिलीट कर दो, क्योंकि गूगल Play Store की तरफ से ये वाली जो न्यूज़ आई है अभी इस पर जो मैंने एनालाइज किया है तो ये वाली जो सारी ऐप्स हैं वो अभी डेंजर में है, मतलब कि इनको जो हैक किया जा रहा है और इनके थ्रू ही जो वो वाली जोकर ऐप है ना वो आपके मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर दी जाती है। और इंस्टॉल करने के बाद क्या होता है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, आपका डाटा खतरे में चला जाता है, आपकी सारी पेमेंट डिटेल खतरे में आ सकती है और आप डेंजर में पड़ सकते हो। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने बाय मिस्टेक्स इन ऐप को डाउनलोड कर लिया है और आप उससे कैसे अब बच सकते हो वो मैं आपको अभी बताता हूँ। गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप जाकर इसे अभी के अभी अनइंस्टॉल कीजिए। अनइंस्टॉल करने के बाद गाइज आप अपने मोबाइल फ़ोन में कुछ फोल्डर्स को चेक कीजिए, कुछ फाइल्स को चेक कीजिए कि कोई ऐसी अनवांटेड फाइल्स तो नहीं बन गई जिनके बारे में आपको पता नहीं है, और कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो बैक एंड में कोई इंस्टॉल तो नहीं हो गया जिसके बारे में आपको पता नहीं है। आप उन सारी चीज़ों को डिलीट कीजिए और उसके बाद क्या कीजिए, अपने जो जितनी भी चीज़ें आपको लगता है कि जो आउट है उन सबको डिलीट कर दीजिए। और मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ अपने फ़ोन को रीसेट कर लीजिए। मतलब आपको रीसेट करने का तो पता होगा गाइस कि अपने सारे फ़ोन के डाटा को निकाल कर अपने पीसी में रख लेना और उसके बाद अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना। तो गाइस अगर आप इस तरीके से करोगे तो आप बिल्कुल सही तरीके से सेफ रह सकते हैं और उसके बाद आपको ये वाली गलती नहीं करनी है। तो गाइस ये तो हो गया कि अगर आपने ये वाली गलती कर दी है, अगर आपके पास ये वाली एट ऐप्स थी, आपने इन्हें डिलीट किया है और उसके बाद इस तरीके से आपने इनसे प्रिवेंशन ली है, तो गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करना है कि आपके आने वाले टाइम में अगर Play Store पर भी ऐसा कोई वायरस आए तो आप उससे कैसे बच सकते हैं और किस तरीके से आप उससे सेफ रह सकते हैं, तो उसके लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि आपको Play Store से जब भी आप किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे हो, चाहे वो किसी की तरह की एप्लीकेशन हो, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले उसकी रेटिंग को देखना है। आपको वन स्टार, टू स्टार ऐसे रेटिंग को देखना है जिसकी जो फोर स्टार हो या फाइव स्टार हो, थ्री स्टार हो, आपको वैसी ऐप्स को देखना है, उनके रिव्यूज़ को देखना है और उसी के बाद ही गाइज आपको किसी भी ऐप को डाउनलोड करना है। नो डाउट जो गूगल Play Store है वो सेफ है, लेकिन गाइज मैं आपको बताता हूँ हर एक चीज़ जब बनाई जाती है ना तो वो सेफ्टी से ही बनाई जाती है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, कई ऐसे बहुत ज़्यादा शातिर दिमाग वाले बैठे होते हैं जो उन चीज़ों को क्रैक करते हैं और सेफ्टी को ब्रेक करते हैं और उसके बीच में कुछ गड़बड़ कर देते हैं। तो गाइस इसलिए मैं आपको यही कहता हूं कि आप इस पर सेफ रहिए। No doubt Google Play Store safe है। और गाइस अब आप ये देखिए, इस चीज़ का पता लग चुका है क्योंकि गूगल Play Store सेफ था। तो गाइज अब आपको इस चीज़ से इसी तरह से बचना है जैसे मैंने आपको भी बताया है, आपने बिल्कुल इसी तरीके से करना है और उसके बाद आपको इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना है अगर आप आने वाले समय में भी इन चीज़ों से बचकर रहना चाहते हो तो। और लास्ट में गाइज मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं, गाइज आप थर्ड पार्टी ऐप्स का यूज़ मत कीजिए। मैं आपको पर्सनली ये बात कहता हूं कि आप जो Play Store पर ऐप्स हैं, आप ये देखिए कि ये ऐप्स जो थी वो Play Store पर जो अवेलेबल थी और इनसे ऐसा हो गया। लेकिन गाइज जो थर्ड पार्टी ऐप्स आप जिन्हें यूज़ करते हो, मतलब कि आप कोई मॉड यूज़ करते हो या फिर कोई ऐसी एप्लीकेशन यूज़ करते हो जो आपने बाहर से किसी वेबसाइट से वैसे ही उठा ली है, तो गाइज उसके अंदर कौन सा वायरस हो सकता है।
इस चीज़ को ध्यान में रखिए। और मैं लास्ट में फिर से कहता हूं, इन एट ऐप्स को दोबारा रिवाइंड कर देख लीजिए कौन सी ऐप्स थी, अगर आपके मोबाइल फोन में है तो इन्हें अभी के अभी अनइंस्टॉल कीजिए और सेफ रहिए और अच्छे तरीके से अपने मोबाइल फोन को यूज़ कीजिए। तो दोस्तों मैं ये उम्मीद करता हूं कि आपके लिए ये वाली वीडियो नॉलेजेबल रही होगी और हेल्पफुल रही होगी। और हाँ गाइस, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी ही कई वीडियोस मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूं, जिससे कि जो यूट्यूबर हैं उनको नई नई अपडेट्स मिलती रहें और वो हर एक चीज़ से अलर्ट रह सकें। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।